इस सकारात्मक सोच ने लोगों के लिए बहुत सारी संभावनाओं को नष्ट कर दिया है। दिमाग रास्ता बनाता है, लेकिन आपको कभी वहाँ लेकर नहीं जाता, आपको फिर भी राह पर चलना होता है। विचारों को इतना महत्व देकर जीवन जीना बहुत नुकसानदेह है। यह आपको अच्छा महसूस कराएगा, लेकिन यह जीवन का सबसे अच्छा समाधान नहीं है। इस सकारात्मक सोच ने लोगों के लिए बहुत सारी संभावनाओं को नष्ट कर दिया है। सकारात्मक सोच इस तरह से है। एक कविता है, सकारात्मक सोच रखने वाले ने लिखी हुई। एक छोटी चिड़िया उड़ी आसमान में, उसका मल गिरा मेरी आँखों में। लेकिन न तो मैं रो सकता हूँ, न कर सकता हूँ चिंता, क्योंकि मैं हूँ सकारात्मक सोच वाला बंदा। भगवान का शुक्रिया और करता हूँ प्रार्थना कि भैंसों को ना सिखाना उड़ना। मेरी इच्छा है कि भैंसें भी उड़ें और चीजें इन लोगों के ऊपर गिरें, क्योंकि अगर आप जीवन को बिल्कुल वैसा नहीं देखना चाहते हैं जैसा कि यह है, तो आगे बढ़ने की संभावना ही नहीं है। अगर आप जीवन को वैसा नहीं देखना चाहते हैं जैसा यह है, तो आप कुछ नहीं कर पाएँगे। आप केवल दिमागी तौर पर फिजूल चीजें करते रहेंगे जो आपका मन बहलाएँगी, लेकिन आपको कहीं नहीं ले जाएँगी। अगर हमें इस जीवन की चिंता है तो यह बहुत जरूरी है कि हम इस सच को जानें कि हम वाकई हैं कहां। हम तभी आगे चल सकते हैं। अगर आप अपने आप को ऐसे ही भरोसा दिलाते रहें कि सब सही है, सब बढ़िया है, आपको यह समझना होगा, दिमाग केवल रास्ता बना सकता है, ये यात्रा नहीं कराता। अभी आप जाना चाहते हैं कहां? आप किसी मनचाही जगह जाना चाहते हैं, ये जहाँ भी हो, आप कहीं भी जाना चाहें, पहले आप मन में सोचते हैं, अच्छा मैं वहाँ जाना चाहता हूँ, मैं वहाँ जाना चाहता हूँ, योजना, पैसा, ये वो, बहुत सी चीजें।
तो दिमाग रास्ता बनाता है, लेकिन आपको लेकर कभी नहीं जाता है। अब भी आपको रास्ता चलना होता है, है कि नहीं? तो अगर आप यहाँ बैठकर भगवान के बारे में सोचते हैं, स्वर्ग के बारे में सोचते हैं, अध्यात्म के बारे में सोचते हैं, आत्मज्ञान के बारे में सोचते हैं, ठीक है, ये रास्ता बनाता है, लेकिन इससे फर्क नहीं पड़ता है कि अगर आपने बहुत नायाब हाईवे भी बना रखा हो, जब तक आप यात्रा नहीं करते तब तक आप वहाँ नहीं पहुँचते हैं, है कि नहीं? आपके पास सबसे अच्छा हाईवे है, लेकिन आपने यात्रा नहीं की, आपने यात्रा नहीं की, और क्या? यह बेकार का हाईवे है अगर कोई यात्रा नहीं करता है। तो आपको समझना होगा, जो आप दिमाग में करते हैं वो वास्तविकता नहीं है, ये बस दिशा निर्धारित करता है, लेकिन अभी भी आपको दूरी तय करनी है।
Sadhguru, एक बार आपने कहा था कि सकारात्मक सोच का मनोवैज्ञानिक महत्व है, लेकिन अस्तित्व संबंधी कोई महत्व नहीं है। क्या आप इसे विस्तार से बता सकते हैं?
देखिए, इन संस्कृतियों में निश्चित रूप से आपने विचार प्रक्रिया को बहुत ज्यादा महत्व दिया है, बहुत ज्यादा। मुझे लगता है पुनर्जागरण काल के दार्शनिकों ने कहा है, मैं सोचता हूँ इसलिए मेरा अस्तित्व है। तो आपने विचारों को इस स्तर का महत्व दिया है, लेकिन आप मुझे बताएँ, आप अपनी साधारण समझ से मुझे बताएँ, क्या सच है? क्योंकि आपका अस्तित्व है इसलिए आप सोचते हैं, या आपके सोचने से आपका अस्तित्व है? क्योंकि आपका अस्तित्व है इसलिए आप सोचते हैं, है कि नहीं? आपने जीवन को सोचने के अलावा किसी और तरह से नहीं जाना है, इसलिए अब आपने इसे इतना महत्वपूर्ण बना लिया है। अब मेरे लिए कोई विचार नहीं है। अगर मैं यहाँ ऐसे ही बैठ जाता हूँ, मैं यहाँ पर दिमाग में एक भी विचार के बिना बैठूँगा। इसका मतलब यह है कि मेरा अस्तित्व नहीं है। मेरा अस्तित्व है, पूरी तरह से अस्तित्व है। चूँकि मेरा अस्तित्व इतना शक्तिशाली है, तो विचार मेरे लिए बहुत छोटी सी घटना है। मेरे विचार मेरे जीवन में एक छोटी सी घटना है। मैं सोच सकता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं सोच नहीं सकता, मैं सोच सकता हूँ, लेकिन फिर भी यह बहुत छोटी घटना है, क्योंकि मेरा अस्तित्व मेरे विचारों से बहुत बहुत ज्यादा बड़ा है। अभी लोग अपने विचारों को अपने अस्तित्व से बहुत ज्यादा बड़ा बनाने में लगे हुए हैं। विचारों को इतना महत्व देकर जीवन को देखने का बहुत बीमारू नजरिया है। शुरुआत में यह आपको रोमांच देगा क्योंकि आप विचारों से कुछ नई चीजें बना सकते हैं। देखिए, अगर आप एक शक्तिशाली विचार पैदा करें, आप कुछ चीजें कर सकते हैं। आप दूसरे लोगों और परिस्थितियों पर विशेष नियंत्रण रख सकते हैं। यह आपको अच्छा महसूस कराएगा, लेकिन यह जीवन का परम समाधान नहीं है। आप दुनिया में प्रभावशाली हो सकते हैं, लेकिन अपने भीतर आप अब भी एक उलझन होंगे। क्या फायदा है? आप दस लोगों की आँखों में अच्छा दिखना चाहते हैं यह आपके जीवन के अनुभव को नहीं बदलने वाला है। अगर आप यहाँ बैठकर पूरी तरह से आनंदित हैं, यह आपके अनुभव को बदलता है। कोई दूसरा आपके बारे में क्या सोचता है, यह इतना महत्वपूर्ण क्यों है? या आप अपने बारे में क्या सोचते हैं, यह इतना महत्वपूर्ण क्यों है? आप अपने बारे में जो भी सोचें, पूरी दुनिया आपके बारे में जो भी सोचे, इसका अस्तित्व संबंधी कोई महत्व नहीं है। अभी आप जो भी सोच रहे हैं, अस्तित्व संबंधी इसका कोई महत्व नहीं है। इसका केवल मनोवैज्ञानिक महत्व है, हो सकता है सामाजिक महत्व है, लेकिन अस्तित्व संबंधी कोई महत्व नहीं है। तो जब हम कहते हैं आध्यात्मिक प्रक्रिया, हम बात कर रहे हैं अस्तित्व संबंधी आयाम की, मनोवैज्ञानिक आयाम या सामाजिक आयाम की नहीं।